हे गाइस कैसे हो सभी? आशा करती हूँ सभी बहुत अच्छे हो। तो आज मैं चली गई थी गुमा में और गुमा में जाके मैं मिट्टी जहाँ पे बना, मिट्टी का सामान जहाँ पे बनाता है उधर गई थी। तो उधर जाके थोड़ा मिट्टी का सामान ख़रीदा है। ये जो देख रहे हो इसको घट बोलता है हमारे इधर। तो इसमें पै, या आपके हिंदी में गुल्लक बोलता है। इसमें पैसे डालने के लिए होता है। मैं देख रही थी बहुत डिज़ाइन भी किया हुआ था, बिना डिज़ाइन का भी था, मतलब कि बिना कलर का भी था। लेकिन मुझे चाहिए था बिना कलर का, जैसे कि अभी दिखा। तो बिना कलर ये बहुत बड़ी गुल्लक है। और बिना कलर का जो था ना, वो मुझे चाहिए था क्योंकि पेंट करना था। और पेंट करने के बाद किसी को मैं ये गिफ्ट देने वाली थी, लेकिन मुझे गुल्लक उतना पसंद नहीं आया। फिर जाके मैं फुलदानी देखा, जो ये वाला फुलदानी है इसका प्राइस था हंड्रेड रुपीज़। तो मैंने ये इसको भी नहीं लिया। मैंने सोचा पहले छोटा कोई सामान में, ये जो छोटा वाला फुलदानी है इसमें पेंट करके देखेंगे पहले। थोड़ा अभी बहुत साल हो गया मैं नहीं करती हूँ, पहले करती थी थोड़ा बहुत। तो थोड़ा पेंट करने के बाद देखेंगे कैसा लगता है, उसके बाद किसी को दे वो सामान गिफ्ट करना है। हमने ना उस दुकान से थोड़ा बहुत सामान लिया, उसके बाद थोड़ा सामने की तरफ आ गए पैदल, क्योंकि हमें thala लेना था मिट्टी का और glass भी लेना था, जो कि इन भैया के पास था लेकिन उतना अच्छा नहीं था और प्राइस भी मुझे थोड़ा ज़्यादा लग रहा था, तो इसलिए नहीं लिया। उसके बाद मैंने पूछा थाले glass के बारे में, लेकिन उन्होंने बोला कि मेरे पास ये वाला सैंपल अभी नहीं है, ये सैंपल है, ये दो ही सैंपल इधर रखा है, बाकी अभी नहीं है। तो मैंने ये भी बोला था कि ये सैंपल मुझे दे दो, तो बोला नहीं, नहीं हो सकता, मतलब कि अगर आप ऑर्डर देंगे तो फिर वो सैंपल बना के देंगे, लेकिन वो लोग उस सैंपल को नहीं बिक्री करने वाले हैं। फिर ये वाला जो thala था पूरा डिज़ाइन किया हुआ था, जिसमें फ्लावर वगैरह थोड़ा डिज़ाइन किया हुआ है, सिर्फ पेंट करने की ज़रूरत हो होगा तो कर सकते हो। लेकिन आ, सच बताओ तो अगर एक खाली मतलब एकदम प्लेन थाली में पेंट करोगे वो बहुत अच्छा होता है, लेकिन जो फ्लावर वगैरह ड्राइंग किया होता है मिट्टी में, उसमें उसी को कलर करना होता है, उसके उससे ज़्यादा आप कोई एक्स्ट्रा डिज़ाइन नहीं कर पाओगे। तो फिर वो चीज़ लेके फ़ायदा ही क्या है। फिर मैंने बहुत सामान के बारे में पूछा तो सारे सामान ना उनके पास थोड़ा प्राइस ज़्यादा लग रहा था, तो हमने नहीं लिया। फिर और एक जगह पे गए, उसी के ऑपोजिट साइड था। तो उधर से मैं, हमने दो थाली ले लिया। और जब इस दुकान में गए थे तो इन लोगों ने थाली अपने हाथों से ही बनाते हैं। मतलब कि इधर कारखाना है, अगर आप दुकान से लेने जाओगे तो थोड़ा प्राइस ज़्यादा होता है। और इधर मिट्टी का जो उनान होते हैं बोलते हैं या फिर जैसे ईंट को पका के उसको बहुत हार्ड बनाते हैं, उसी तरह इस सारे मिट्टी का सामान को भी पकाते हैं आग में। उसी चीज़ का वो उनान था, बहुत बड़ी थी। फिर ये पूरा मिट्टी का बना हुआ था, इसमें कलर लग रहा था, एक भैया कलर कर रहे थे। और ये सारे वीडियो ना मेरी एक फ्रेंड ने बनाया। मैं सच बताऊँ, मैं हर बार सोचती रहती हूँ कि मैं वीडियो बनाऊँगी, कहीं पर भी जाऊँगी, लेकिन मैं बाद में भूल जाती हूँ। तो इस बार मैं मेरे एक फ्रेंड को बोल रखा था कि इस बार तू ही वीडियो बनाएगी, तो वो याद करके ना पूरा वीडियो बनाया था अच्छे से, बहुत सुंदर से। और अगर मुझे ये देखो कच्चा वाला बोतल है मिट्टी का, ये सारे ना पूरा मिट्टी का बोतल होता है। और इसमें पानी, अभी गर्मी का टाइम धीरे धीरे आ, आ रहा है, तो पानी अगर डालोगे, पानी डाल के रखोगे तो इस मिट्टी का बोतल में आप उसके बाद जब पानी पियोगे ठंडा लगेगा, आपको फ्रीज का पानी पीने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा। तो मैंने एक बार के लिए भी सोचा भी था कि बड़ा वाला ना ड्राम के तरह तरह होता है, नल लगा हुआ होता है उसमें एकदम नीचे से मिट्टी का होता है, उसको लेके आए। लेकिन मैंने फिर सोचा बैग भी नहीं लेके आया और उसके बाद इतना दूर से लेके जाऊंगी, अगर गिर गया, बाइक से जाऊंगी तो बहुत प्रॉब्लम होगा, तो हमने नहीं लिया। पहले बोतल लेके देख रही हूँ, डिज़ाइन वगैरह भी तो करना पड़ेगा। ये भैया बना रहे थे, आ, कलर लगा रहे थे बोतल में। फिर इन सारे बोतल को ना धूप में पहले सुखाएंगे, उसके बाद आग के सामने रखेंगे, तब जाके ये पक जाएगा और फिर इसमें ढक्कन लगा देंगे। तो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching. और भी नया नया वीडियो देखने के लिए प्लीज़ साथ में जुड़े रहिए। Thank you.